एक फिमेल पुलिस इंस्पेक्टर से प्यान होता है, लेकिन कमला देवी को उसका ये फैसलात गवारा रही था नहीं रोहित बेटा, तु एक पुलिस अफसर्णी से शादी नहीं करेगा, मेरी चाती पर मूंग दलेगी वो दिन राद ऐसी बात नहीं है मा, शिल्पा दिन बर अपनी ड्यूटी पर जाएगी और वो दिन बर अपने काम में ही व्यस्त रहेगी लेकिन फिर भी, मैं नहीं चाती कि मेरी बहु मुझ से आगे हो, और एक फुलिस अफसर्णी हो सुरिंदर रोहित और शिल्पा की रिष्टे के लिए सहमती जताता है और रोहित और शिल्पा की शादी हो जाती है पुलिस बहु आरे के बाद कबला बहुत परिशान हो जाती है ओ बहुरानी, तू मेरे कमरे में क्या कर रही है? अरे तहकीकात करनी है तो कहीं और जाकर कर ओ फो माजी, मैं तहकीकात नहीं कर रही, मैं तो बस चल चल फुट यहां से, और हाँ, खबरदार जो आइंदा से मेरे कमरे में आई तो वरना मैं तेरी तांगे तोड़ कर तेरे हाथ में दे दूंगी। कमला शिर्पा को अपने कमरे में आने ही नहीं देती है। एक दिल कमला के घर उसकी पड़ो सरे उर्विला और कन्नो आती हैं और वो कमला को छाड़ो से कूठती है। ये ले, ये ले कमला, तेरी तो ऐसी की तैसी, भैस, मोटी, चुड़ेल कही की, अरे, अरे, मेरे माजी की चेटी क्यों बना रही हो आप दोनों, ये देख, ये तेरे घर पर मेरे घर का शोफीस है, ये कमला ने मेरे घर से चुरा कर लाई है, और ये देखो शिलपा बेटी, य ये भी कमला ने मेरे घर से चुराई है, तीरी सास चोर है, माजी not fair, आपने ये बहुत गलत किया, चोरी करना पाफ है, अब माफ करना लेकिन मुझे ये कटोरी और शोफिस बहुत पसंद आये था, इस बार तुछे माफ कर रहे हैं कमला, अगली बार तो तुछे मिक्सर में ड चुराया है, बेरे तो आटे के डब्बे में रखे हुए सारे पैसे चोरी हो गए, और मेरे भी कहने और पहेंगे परते चोरी हो चुके है, मुझे तो कमला पर ही शक हो रहा है, हाँ उन्मिला बहन, मुझे भी, फिर सारी औरते चुपके से कमला के घर जाकर तलाशी करती है और उन्हें कमला के घर में कुछ नहीं मिलता, आप लोगों की अकल गुटने में है क्या, अरे मेरी सास ने आपके घर की चमच कटोरी क्या उठा लाई, आप लोगों ने तो उन्हें चोर का टैग ही लगा दिया है, अरे अपसर बिटिया, हमें तो तुम्हारी सास पर ही शक मैं चोर नहीं हो वो तो वक्त ही बताएगा कोई चोर है आप लोग चिंता बत कीजिए मैं ये केस हैंडल कर रही हूँ महले में सब के गहने और पैसे जिस चोर ने चुराये है मैं उसका पता जल्द से जल लगा कर रहूंगी शिल्पा उस चोर को ढूलना शुरू करती है लेकिन एक दिन जब कमला दूसरे महले के बाजार में जाती है तभी बहा वो शिल्पा को वर्दी में नहीं बलकि साधारन कपड़ों में देखती है ये शिल्पा बहु साधारन कपड़ों में कैसे ये तो वर्दी पहन कर निकली थी गर से कमला उधर की उधर शिल्पा को कॉल लगाती है हलो, कहा मर गई मेरी लुख़्ी बहुरानी माजी, मैं पुलिस स्टेशन में हूँ बखो, क्या बखना है? इसका मतलाब ये कुछ तो चुपा रही है पहु, हाँ, कुछ भी नहीं कमला उस दिन शिल्पा का पीछा करती है और फिर वो उसे एक सुल्सान जंगल के रास्ते में जाते हुए देखती है जहां जाकर शिल्पा एक घर में जाती है और वहाँ उसे धेर सारा सोना और पैसा चुपाया होता है सबको लगता है मैं पुलिस हूँ, लेकिन असल में तो मैं ही असली चोड हूँ ओ तेरी, इतना बड़ा जूट, तू अब गई चोड़नी बहूँ इसलिए इसने कभी हमें पुलिस स्टेशन का पता नहीं बताया कमला गली की बाकी औरतों को बुलाती है और वो सभी मिलकर शेपा की खोब पिटाई करती है और फिर उसे कानून के हवाले कर देती है स्वीटी और यश, दोनों एक दूसरे से बच्पन से पहबबत करते हैं दोनों का अफेयर कॉलेज के दिरों से ही चल रहा होता है यश के पापा से धोका मिलने के बाद यश के मा बर्खा को मजबोरी में वैश्या बनना बड़ा और वो कोठे पर काम करके पैसे खमा थी और उसी से अपने बेटे को पाल पोस कर बड़ा किया था यश अपनी मा से बहुत प्यार करता है मा ये लो मैंने आपके लिए ये आपकी पसंदीदा आलू जलेबी लाई है आपको ये बहुत पसंद है ना? I know मा मुझे पता है आप एक बहु चाहती है है ना? मैं लाओंगा ना जल्दी लेकिन बेटा एक ही चिंता सदाती रहती है मेरा नाम अपनी गली में खराब है सबको पता है ये मैं एक वैश्य थी इसलिए आज तक चितने रिष्टे मैंने देखे सबने रिष्टा जोड़ने से मना कर दिया पता नहीं मेरे नसीब में बहों का सुख है भी या नहीं यश अपनी कंपनी के मालिक की बेटी स्वीटी के साथ आफेयर में होता है मटकू मैं कमरिया धीरे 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 साइया जी सामने बैठे चाम फीरे पीरे पीरे मेरे नोटी साइया जी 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 क्यों पीते हो इतनी टी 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 पी मी I love you sweetie, my sweetheart I love you too, yes baby Sweetie, तुम्हारे घर वाले एक वैश्या के बेटे को उपने दामान के रूप में सुविकार करेंगे तुम्हें क्या लगता है? मुझे भी उसी बात की टेंशन है यश बेबी, finger cross, I just hope कि सब कुछ सोट आउट हो जाए, सही से Sweetie और यश दोनू, Sweetie के mom dad, इंदरपाल और वंदना को सब कुछ बता देते हैं तभी इंदरपाल तो मान जाता है, लेकिन वंदना गुस्से से लाल हो जाती है तुम्हारे दिमाग में गटर का कच्छना भर गया है क्या Sweetie? एक वैश्या सास चाहिए तुम्हें लेकिन मा, वैश्या होना कोई बिमारी या गुना थोड़ी है जैसे हम अपने बेट को पालने के लिए दो वक्त की रोटी खाने के लिए काम करते हैं वैसे ही वो भी एक काम ही है ना, तो फिर ये समाज उन्हें कलन क्यों समझता है? बंदना, Sweetie बिलकुल सही कह रही है यश्या एक बहुत ही अच्छा लड़का है मेरी कमपिनी का वन अप दा पैस्ट इंप्लॉई है वो और Sweetie की मा पहले एक बहश्या थी अब तो नहीं है ना और सबसे बड़ी बात यश्य ने ये बात हमसे छुपानी की जगा हमें सबसे पहले आकर बताई है और कितने गुट पॉइंट्स बताऊं येश के मंदना अंटी अब प्लीज मान जाईए ना मैं और Sweetie एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं हा मा बर्खा अंटी भी बहुत अच्छी है लोगों का क्या है कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का तो काम ही है कहना नहीं मतलब नहीं मैंने कह दिया सो कह दिया तुम इस वैश्या के बेटे से शादी नहीं करोगी Sweetie हल्किस नहीं बंदरा Sweetie और येश के रिष्टे को मना कर देती है जिस कारण वो दोनों बहुत दुखी हो जाते है और उनसे भी जादा बर्खा को बहुत जादा दुख होता है मुझे माफ कर दे येश बेटा सारी मेरी ही गलती है मेरी कारण ही तू और Sweetie आज इतने दर्द में है नहीं माँ इसमें आपकी खोवी भी गलती नहीं है आप प्लीज इस सब के लिए अपने आपको दोशी मठ ठहराइए प्लीज यश और Sweetie अब यश के घर पर भी मिलने लगते है और वो दोनों अब सोचते हैं कि बिना शादी के ही अफेर में रहेंगे वहीं सही रहेगा एक दिन जब Sweetie यश के घर जाती है तब ही वो देखती है कि बर्खा एक फोटो एल्बम देख रही है जिसमें उसकी और उसके बच्पन की सहेली की फोटो होती है Sweetie उस तस्वीर को देख कर हैरान हो जाती है ये क्या? क्या हुआ Sweetie? बर्खा अटी? ये आपके बच्पन की तस्वीर है? हाँ Sweetie बिटिया ये ही क्लोटी तस्वीर है जो मेरे पास है ये मेरी बच्पन की दोस्त है बंदू येश बंखा अटी ये तो मेरे मा है बंदना यानि बंदू क्या? क्या? तुम्हारी मा बंदू है? हाँ हाँ मैंने अपने मा की तस्वीर देखी है बच्पन की इंफेक्ट उनके पास में यही तस्वीर है, सेम टू सेम इसका मतलब मा, आप और वन्ना अंटी बच्चपन की सहलिया हो यश और स्वीटी जाकर सब कुछ बंदिना को बताते हैं जिसके बाद बच्चपन की सहलिया, बंदिना और बर्खा एक दूसरे को मिलते हैं वन्दू, इशू, लेकिन मा का नाम तो बर्खा है नहीं बेटा, आज मैं सारे राजों से पर्दा हटाऊंगी दरसल मेरा असली नाम इश्वरी था वन्दू और मैं जीवन पूल गाओं में रहते थे और पक्की सहीलिया थे उस दिन हम दोनों पहली बार अपनी तस्वीर खिचवाने फोटो की दुकान में गए थे और दोनों ने अपनी तस्वीर खिचवाई और फिर अचानक से कुछ गुंडों ने हमें किड्नप कर लिया क्या? और फिर? फिर उसके बाद जैसे तैसे वंदू उन गुंडों के चंगुल से भाग गई और इसे ये एशो आराम और महलो जैसी जिन्दगी मिली और मुझे कोठा मिला वो गुंडे मुझे कोठे में ले गए इसका मतलब आपने मुझसे जो कहानी कही थी वो जूटी थी? हा बेटा, तेरे पापा के धोखे के बाद मैं कोठे पर नहीं आई बलकि मैं कोठे पर थी तभी तेरे पापा और मेरा प्यार शुरू हुआ लेकिन वो मुझे गर्वती करके छोड़ गया मैंने तुछे इस दुनिया में लाना सही समझा और पाल पोज कर बड़ा किया बर्खा, यानि इश्वरी की दुख भरी कहानी सुनकर सबकी आखे नम हो गए थी और सबसे ज्यादा तो वंदरा की वंदरा हाथ चोड़ कर बर्खा से माफी वांगती है मुझे माफ कर दे इश्व आज अगर मैं उस वक्त गुंडों के चंगुल से नहीं भागती तो मैं भी कोड़ी पर ही एक वैश्या बन जाती वैश्या होना कोई गुना नहीं है वो भी एक काम है आज किस्मत ने हम दोनों सहेलियों को फिर से मिला दिया और अब हमारा रिष्टा दोस्ती से संधनों में बदलेगा शादी की शेहनाया बजाओ क्योंकि अब होगी दबिग फैट पैटिंग अंत में सब कुछ ठीक हो जाता है और यश और स्वीटी की शादी हो जाती है जिसके बाद सभी हसी खुशी अपने अपने जीवन में सुखी रहते हैं